Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे alsi ke ladoo. दोस्तों, अभी सर्दियों का मौसम आ रहा है, तो आप अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए इस लड्डू को बना सकते हैं। ये लड्डू किसी भी उम्र के लोग खा सकते हैं। बच्चों के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है, उनके तेज़ दिमाग के लिए। अलसी में ओमेगा थ्री पाए जाते हैं, जो कि बच्चों के दिमाग के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो चलिए हम इस रेसिपी को शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया है अलसी एक कप। इसे मैंने पहले से ही धोकर सुखाकर रख लिया है। और यहाँ हमने लिया है एक कप आटा। इसको हम आटे के साथ बनाएंगे। और ये डेढ़ कप चीनी। और यहाँ हमने लिए हैं मूंगफली एक कप, एक मुट्ठी बादाम और एक कटोरी मखाना। इसे भी हम लड्डू में डालेंगे। और यहाँ हमने ले लिया है एक बड़े चम्मच हल्दी पाउडर, एक कटोरी घी, देसी घी है ये। और ये है ड्राई जिंजर, जिसे हम सौंठ भी बोलते हैं। आप चाहें तो सूखा अदरक ख़रीद के घर पे पीस सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने रेडीमेड ले लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम अलसी को रोस्ट कर लेते हैं। इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पे रोस्ट करेंगे। अगर आप तेज़ आंच पे करेंगे तो ये चट्टा करने लगेगा और चारों तरफ फैल जाएगा, इसीलिए हम इसे बिल्कुल धीमी आंच पे रोस्ट करेंगे। और जब ये पक जाएगा तो ये फूल जाता है। इसका मतलब, फूलने का मतलब आप समझ जाइए कि ये पक चुका है। तो चलिए अब ये रोस्ट हो चुका है, हम अलग बर्तन में इसे निकाल लेते हैं। और फिर हम पैन लेंगे और उसमें घी डालेंगे और फिर हम इसमें आटे को डालकर भून लेंगे। इसे भी हम मीडियम आंच पे भूनेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। जब ये भून जाएगा तो इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, ब्राउन कलर का ये हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह से।
अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच सौंठ का पाउडर डालेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे फिर से भून लेंगे। अगर हम हल्दी को नहीं भूनेंगे तो ये कच्चा रह जाएगा और फिर इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसीलिए हम आटे के साथ इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। यहाँ देखिए अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से भून चुका है। इसे भी हम एक अलग बर्तन में निकाल कर रख लेंगे। और इसी तरह हम मखाने को भी रोस्ट करके इसे भी हम निकाल लेंगे अलग बर्तन में। हम फिर से पैन लेंगे और इसमें डालेंगे घी और फिर हम इसमें मूंगफली को डालकर इसे भी भून लेंगे बिल्कुल धीमी आंच पे। और फिर हम इसी में बादाम को भी डालकर भून लेंगे। इसे भी हम अलग बर्तन में निकाल कर रख लेते हैं। और यहाँ एक बार फिर से हम पैन लेंगे और उसमें घी डाल देंगे। और यहाँ हमने अलसी का पाउडर बना लिया है। इसको मैंने बिल्कुल दरदरा पीसा है, इसे बिल्कुल महीन ना पीसें। और फिर हम इसे भी घी के साथ भून लेंगे। इसे हम पाँच मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच पे भून लेंगे। ये देखिए अब ये भून चुका है, इसे भी हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ हमने सभी चीज़ों को पीस कर रख लिया है। ये मूंगफली और बादाम का पाउडर है, ये मखाना का पाउडर है, ये अलसी पाउडर है और ये आटा जिसको हमने पहले ही भून लिया था वो है। अब हम इन सभी चीज़ों को साफ हाथ से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे हम इसे।
और चलिए इसे हम मिलाते हुए कुछ छोटी-छोटी टिप्स हम आपको बता देते हैं। जब हम अलसी और ड्राई फ्रूट्स को मिक्सी में पीसते हैं तो आप एक बार में इसे लंबे टाइम तक ना पीसे, नहीं तो ये तेल छोड़ने लगता है। इसे हमें रुक रुक कर एक नंबर पे पीसना है, थोड़ी थोड़ी देर छोड़कर फिर हमें पीसना है। अगर हम एक साथ पीस देंगे तो इसमें से तेल छोड़ने लगता है और बिल्कुल ये गीला हो जाता है, ऐसे भरभरा पाउडर नहीं बनेगा। तो देखिए अब ये मिक्स हो चुका है। अब हम चलते हैं इसके अगले प्रोसेस की तरफ। यहाँ हमने फिर से आखिरी बार पैन ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी हमने डेढ़ कप लिया था और एक कप पानी डालकर इसे हमें चाशनी बनाना है। तो इसे हम लगातार धीमी आंच पे चलाते रहेंगे जब तक कि ये चीनी पानी में घुल नहीं जाता है अच्छी तरह से। जब चीनी घुल जाएगा तो फिर इसमें उबाल आने लगेगा। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। यहाँ देखिए चीनी घुल चुका है और इसमें थोड़ा-थोड़ा उबाल भी आने लगा है। ये देखिए अब हम यहाँ पे डालेंगे इलायची पाउडर और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर चेक कर लेते हैं कि चाशनी हमारी तैयार हुई कि नहीं। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। ये देखिए चाशनी एक तार की बन चुकी है। अब हम गैस को बंद करके इसे उतार लेंगे। यहाँ हम मिक्सचर को दो भाग में बांट देंगे और फिर हम पहले एक भाग का लड्डू बना लेंगे। इसमें हम चाशनी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। चाशनी को मिलाने के बाद हम हाथ में थोड़ा सा घी लेंगे और दोनों हाथ में मिला लेंगे ताकि लड्डू बनाते समय हाथ में ज़्यादा चिपके नहीं। और फिर हम एक एक करके लड्डू बनाते जाएंगे। यहाँ देखिए हमने सारे लड्डू बना लिए हैं।
ये लड्डू सर्दियों में खाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इससे हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग रहेगी और किसी प्रकार की कोई बीमारी भी नहीं होगी। इसे आप बच्चों को भी खिला सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें और बेल बटन को भी दबाएँ ताकि आने वाला वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्द मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.